हेलो हाय दोस्तों, मैं हूं sajida। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी छोटे से छोटे बच्चों की सर्दी जुकाम आप किस तरह मिनटों में ख़त्म कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जो छोटे बच्चे होते हैं जैसे कि एक महीने के, दो महीने के या एक महीने के अंदर भी दोस्तों, वो बच्चों की भी बात करूँगी यहाँ पर मैं। दोस्तों उनकी सर्दी जुकाम आप ख़त्म कर सकते हो कुछ ही मिनटों में। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, क्योंकि मैं इस तरह से टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो लाती रहती हूँ अपने चैनल पे। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों यहाँ पर देखिए मैंने सरसों का तेल लिया है, यानी कि मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। इसको थोड़ा सा गर्म कर लिया दोस्तों, गुनगुना हो गया है ये अच्छे से। तो यहाँ पे लेना है हमें एक चम्मच, ये देख सकते हो दोस्तों एक चम्मच मैंने ले लिया है। दोस्तों हम सबको पता है कि सरसों का तेल बच्चों के लिए कितना ज़्यादा हेल्पफुल होता है, खासकर सर्दी के मौसम में। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक चम्मच ले लिया है, इसमें हम ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच घी। जी हाँ दोस्तों, ये गाय का शुद्ध देसी घी है, आप इसी का इस्तेमाल करिए दोस्तों। बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको यही लेना है और दूसरा कुछ नहीं लेना है दोस्तों। इसीलिए मैं अपनी वीडियो में सारा कुछ क्लियर कर देती हूँ ताकि आपको कमेंट्स करके पूछना ना पड़े। मिक्स करना है। और दोस्तों आपको मैं यहाँ पे क्लियर कर देती हूँ कि इसको इस्तेमाल किस तरह करना है वो मैं आपको बताऊंगी ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो दोस्तों हल्का गुनगुना तेल हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से आप पहले चेक कर लीजिए अपने हाथों पे, फिर बच्चे के सीने पे लगाइए, पैर पे लगाइए, तालू में लगाइए, हाथ पैर में लगाइए, अच्छे से इसको लगाइए दोस्तों, ताकि बच्चे को कभी सर्दी जुकाम ना हो। और दोस्तों बच्चों को स्वेटर, सॉक्स वगैरह पहना के रखिए सर्दियों के मौसम में, खासकर इस चीज़ का ज़रूर ध्यान दें दोस्तों। और ये तेल कंटिन्यू लगाते रहिए फ्रेंड्स। दो से तीन दिन में आपको असर दिखेगा दोस्तों। कफ होगा तो वो भी निकल जाएगा, धीरे धीरे मेल्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमने घी का इस्तेमाल किया है। इससे आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा दोस्तों। कंटिन्यू लेकिन आपको इस्तेमाल करना है दोस्तों। इस तरह की वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए दोस्तों। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।